नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं Medicine Aptips YouTube चैनल दोस्तों आज हम बात करेंगे नारमाक्सिन आर्टी कैपसूल के बारे में दोस्तों ये कैपसूल किस कंपनी की है इसकी MRP क्या है इसमें content क्या है ये किस बिमारी मिली जाती है इसके side effects क्या है इस सबकी सारी जानकारी आज हम इस वीडियो में देखेंगे तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे तो दोस्तो आएज जानते हैं नारमाक्षिन आर्टी कैपसूल के बारे में दोस्तो नारमाक्सिन आर्टी कैपसूल सिस्टॉपिक प्राइबेट लिमिटेड कमपनी की बनी है जिसकी 10 कैपसूल की MRP 54 यानी 54 रुपए है दोस्तो इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो रेविपराजॉल सोडियम, डाइसाइक्लोमिन हेड्रोक्लोराइड, क्लाइडिनियम ब्रोमाइड और क्लोराडाजिप आकसाइड है दोस्तो आप जानते हैं कि ये दवा किस कंडिशन में हमें लेनी चाहिए तो दोस्तो जैसे पेट खराब रहता हो, खाना ठीक से नहीं हजम होता है कपच की समस्या हो, आपके पेट में दर्द हो, आपके पेट में गैस बनती हो तो ये कैपसूल बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों किसी भी प्रकार की गैस बनती हो या डाइजेस्टन ना ठीक रहता हो या पेट में दर्द रहता हो तो ये कैपसूल बहुत अच्छा रिस्पांस देता है दोस्तों आईए इसके डोज के बारे में बात करें तो ये सुबा और साम यानि खाली पेट लेनी चाहिए इस दवा को जब भिले तो सुबा साम खाली पेठी ले तो आईए इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो जैसे ही सरदर्ध होना या थकान होना तो दोस्तो इस प्रकार के साइड इफेक्ट अगर आपको दिखें तो आप तुरंथ अपने डाक्टर से संपर करें और इस दवा को बंद कर दें तो दोस्तो जैसे कि मैं अपने हर वीडियो में बतारता रहता हूँ कि आप कोई भी अंगरीजी दवा यदि आपको लेनी है तो आप अपने डाक्टर की सलाप पर ही लें बिना डाक्टर की सलाप पर कोई भी अंगरीजी दवा यूज ना करें थैंक्यो दोस्तो